Hello friends, welcome to Unacademy. I am Shivam Chahal. दोस्तों यूपीपीसीएस मेंस और आरओ आरओ exam 2018 के लिए Current Affairs की जो हमारा course है उसमें नवंबर से लेके जनवरी तक के Current Affairs हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Unacademy पे, हमारे उस course में एनरोल हो सकते हैं जिससे आगे आने वाली सारी नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। दोस्तों आज हमारा जो लेसन है वो है February Part 1। तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे Current Affairs 2018 और February के Current Affairs और उसका Part 1। वासेनार अरेंजमेंट का भारत बयालीसवां सदस्य बन गया है। इसकी स्थापना हुई थी 1996 में और इसका जो मुख्यालय है वो ऑस्ट्रिया के वियना में है। तो दोस्तों तीन को यहाँ पे चीज़ इंपॉर्टेंट है, वो ये कि भारत कौन सा मेंबर बना है, तो 42, और इसका मुख्यालय कहाँ है, वियना में, और ये कब बनी थी ये संस्था वासेनार अरेंजमेंट, तो 1996 में। अमेरिका ने यरूशलेम को इजराइल की राजधानी घोषित कर दिया है और अपने एक विदेश मंत्रालय को उन्होंने आदेश दिया है कि जो अभी में प्रेजेंट उनकी राजधानी जो मान, मान्यता थी वो तेल अवीव से ले अब यरूशलेम उसको स्थानांतरित किया जाए। ठीक है, तो क्वेश्चन आपको आ सकता है ये कि इससे पहले राजधानी कहाँ थी, तो तेल अवीव में थी। भारत संक्रामक रोग ट्रेकोमा से मुक्त घोषित हो गया है। ट्रेकोमा एक आंख से संबंधित संक्रामक रोग था और उससे भारत मुक्त हो गया है। तो इस रोग का नाम पूछा जा सकता है आपसे, या पूछा जा सकता है ये किससे संबंधित था। दागी जनप्रतिनिधियों के लिए 12 विशेष कोर्ट बनाने का जो है आदेश दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। अब देखिए इसमें दो कैटेगरी है। पहला इसमें बताया गया दो विशेष अदालतें बनेंगी जो 228 सांसद हैं उनके खिलाफ जो मामले दर्ज हैं उनकी जांच करेंगे। ठीक है, और बाकी के जो 10 अदालत हैं उनका कार्य होगा कि जो राज्य में जो विधायक होते हैं, विधानसभा के जो सदस्य होते हैं, उनके लिए गठित की जाए। लेकिन उनके लिए भी बताया है कि हमारे जो देश है उस हमारे देश में जो जो राज्य हैं, किस किस राज्य में इन 10 अदालतों को जो है स्थापित किया जाएगा। तो उसमें जो राज्य हैं उनके नाम आपको ध्यान से याद रखने चाहिए, ये पूछे जा सकते हैं। आंध्र प्रदेश, बिहार, कर्नाटक, केरल, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल। इन राज्यों में ये 10 राज्य हैं, यहाँ पर इन अदालतों का गठन किया जाएगा जो जांच करेंगे उन विधायकों के खिलाफ जो इनके ऊपर केस किया हुआ है। मेक इन इंडिया के तहत रोबोट मित्र का जो है रोबोट है जिसका नाम है मित्र, इसका निर्माण किया गया है, तो ये पूछा जा सकता है। भारत का तैरता हुआ सबसे बड़ा सोलर प्लांट केरल के वायनाड जिले के बाणासुर सागर बांध में इसको स्थापित किया गया है। ठीक है, ये पूछा सकता है कि किस स्टेट में स्थापित किया गया है, तो केरल, और जिला कौन सा है, वायनाड।
दीनदयाल दिव्यांगजन सहज योजना, इसकी शुरुआत हुई है 3 दिसंबर 2017 से। असम की योजना है, एक बात इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिए। अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस के अवसर पर असम के गुवाहाटी में इस योजना की शुरुआत की गई है और ये योजना जो है एक राज्य आधारित है, ठीक है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम नहीं है, ये स्टेट स्कीम है और असम ने इसकी शुरुआत की है 3 दिसंबर 2017 को। बेसिकली इसकी डेट नहीं पूछी जाएगी, यूपी का exam अगर होगा तो। यहाँ पर सिर्फ इंपॉर्टेंट ये है कि ये योजना किस राज्य ने स्टार्ट की, ठीक है, तो इस तरह से इसको याद रखना है। अगला है टाइकून टेम्बिन, ये एक टाइकून था जो आया है फिलीपींस में। तो पूछा सकता है कि हाल ही में टेम्बिन टाइकून कहाँ आया था, तो ये फिलीपींस में आया था। माउंट एंगुंग ज्वालामुखी, ये ज्योग्राफी के लिए इंपॉर्टेंट है, मे बी करंट से जोड़ के पूछ लिया जाए ज्योग्राफी में कि जो माउंट एंगुंग ज्वालामुखी है वो किस राज्य में स्थित है, ठीक है। तो बाली द्वीप है इंडोनेशिया का, वहाँ पर हाल ही में इससे जो है लावा निकला, तो ये जागृत है, इसलिए ये पूछा सकता है कि हाल ही में कहाँ पर इसमें जो है एक जागृत ज्वालामुखी है माउंट एंगुंग, तो उसके बारे में आ सकता है कि कहाँ से ज्वाला का उद्धार हुआ अभी हाल ही में, तो ये कहाँ या किस देश में है। ओखी चक्रवात हमारे साउथ इंडिया में भी आया, श्रीलंका में और मालदीव में, तीन जगह, इंडिया, श्रीलंका और मालदीव, ये तीनों प्रभावित रहे। ओखी नाम जो है बांग्लादेश के द्वारा दिया गया है, एक्चुअली थोड़ा आंख से रिलेटेड करके इसको नाम इसका दिया गया है। फिलहाल नाम इसका बांग्लादेश ने दिया है, लेकिन प्रभावित कौन रहा? दक्षिण भारत, श्रीलंका और मालदीव। कुंभ मेला 2017 में कुंभ मेला को यूनेस्को ने अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर घोषित किया है। इससे पहले 2016 में नवरोज और योग, इन दोनों को अमूर्त सांस्कृतिक विरासत घोषित किया गया और 2017 में बहुत इंपॉर्टेंट है कि कुंभ मेला को अमूर्त सांस्कृतिक विरासत घोषित किया गया है। विजिलेंट एस अठारह, ये इंपॉर्टेंट है, ये एक संयुक्त वायुसेना अभ्यास है जो हुआ था अमेरिका और दक्षिण कोरिया के बीच में। सबसे बड़ी बात यह है कि ये अब तक का सबसे बड़ा वायुसेना अभ्यास है, ठीक है, तो ये इसकी खासियत है, इसलिए पूछा सकता है कि अब तक का सबसे बड़ा वायुसेना संयुक्त अभ्यास किन देशों के बीच में हुआ, तो ये हुआ यूएसए और दक्षिण कोरिया के बीच में। और अगर इसका नाम पूछा जाए तो विजिलेंट एस अठारह इसका नाम था। अजय वॉरियर 2017 युद्ध अभ्यास भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच में हुआ। यहाँ इंपॉर्टेंट ये है कि पूछा सकता है किन लोग, किन देशों के बीच में हुआ है, तो भारत और यूके के बीच में हुआ है अजय वॉरियर 2017। राष्ट्रीय पोषण मिशन।
ये इंपॉर्टेंट है, इसमें इसकी जो क्रियान्वित करने वाले जो मंत्रालय हैं उनके बारे में ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि बहुत दिनों से ऐसी कोई योजना नहीं आई थी जो कई मिनिस्ट्री के द्वारा एक साथ चलाई जा रही हो, ठीक है। तो राष्ट्रीय पोषण मिशन इसलिए इम्पोर्टेंट है। इसमें देखिए चार मिनिस्ट्री वर्क कर रही हैं। एक नीति आयोग तो मिनिस्ट्री नहीं है, लेकिन नीति आयोग, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, जल संसाधन मंत्रालय और महिला व बाल विकास मंत्रालय, ठीक है। इन चारों के द्वारा राष्ट्रीय पोषण मिशन को संचालित किया जा रहा है। एक तरह से इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है। दूसरा, ये कार्यक्रम के लक्ष्यों के माध्यम से बौनापन, अल्प पोषाहार, रक्त की कमी, जन्म के समय बच्चे का वजन का कम होना, ठीक है, इन सारी चीज़ों को जो है ध्यान में रख के कि इन सारी चीज़ों को कैसे बढ़ाया जाए, ठीक है, उसके लिए कार्य किया जाएगा इसके द्वारा। हमेशा विजयी अभ्यास, ये अभ्यास हुआ है राजस्थान के बाड़मेर और जैसलमेर के रेगिस्तानी क्षेत्रों में, जिसमें भारत की दो सेनाओं ने भाग लिया है, थल सेना और वायु सेना। ये इंपॉर्टेंट बात है कि कौन सी सेना इसमें शामिल हुई थी, तो थल सेना और वायु सेना इसमें शामिल हुई थी हमेशा विजयी अभ्यास में। 2017 का साहित्य अकादमी पुरस्कार 24 भाषाओं में दिया गया। अब देखिए क्वेश्चन ऐसे आ सकता है कि साहित्य अकादमी पुरस्कार कितनी भाषाओं में दिया जाता है, तो इम्पोर्टेंट है, आपको याद रखना है, ये 24 भाषाओं में दिया जाता है। उसके बाद हम तीन ऐसी लैंग्वेज होती हैं जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। हमेशा कभी भी क्वेश्चन बनता है तो इन लैंग्वेज के ऊपर ही क्वेश्चन बनाया जाता है। तो देखिए इंग्लिश के ऊपर आ सकता है, तो अंग्रेजी का द ब्लैक हिल ममंग दई को दिया गया है। उसके बाद में हिंदी की जो पुस्तक है विश्व मिथक सरित सागर रमेश कुंतल मेघ को ये दिया गया है। और उर्दू के लिए उर्दू जो है कृति है दखमा और दिया गया है बेग एहसास को, ठीक है। तो ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट हैं, लगातार जब भी क्वेश्चन आए हैं तो इन तीन लैंग्वेज से ही आए हैं। ये 24 लैंग्वेज के याद करने की ज़रूरत नहीं है आपको, और इतना ही आप याद भी नहीं कर सकते, ठीक है। तो सिर्फ याद रखना है अंग्रेजी के लिए, अंग्रेजी में मिला है ममंग दई को, और किसके लिए मिला है द ब्लैक हिल। उसके बाद में हिंदी में मिला है रमेश कुंतल मेघ को। वैसे ये इंपॉर्टेंट नाम आपको इंपॉर्टेंट है, यही याद रहना चाहिए, रमेश कुंतल मेघ को हिंदी का साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है विश्व मिथक सरित सागर के लिए। उसके बाद में उर्दू के, उर्दू में दखमा के लिए वेग एहसास को दिया गया है। इंकलाब के नाम से मशहूर तमिल कवि और लेखक साहुल हमीद, ये इंपॉर्टेंट है। साहुल हमीद को याद रखना चाहिए आपको, इनको इंकलाब जो नाम से जाना जाता है और एक्चुअली इनकी कृति भी थी, तो इनका जो है इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार जो दिया है वो मरणोपरांत दिया गया, लेकिन चर्चा में तब आया जब इनके परिवार ने इसको लेने से मना कर दिया। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, इनका नाम याद सकते हैं साहुल हमीद। उसके बाद सत्ताईसवां जो व्यास सम्मान है हिंदी के लिए ममता कालिया को दिया गया है, उनकी कृति है दुखम सुखम। ठीक है, कृति भी इंपॉर्टेंट है और ये कौन सा है, ठीक है, सत्ताईसवां। ये सीरियल व्यास सम्मान का सीरियल बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो याद रखिए इसका सीरियल है सत्ताईसवां व्यास सम्मान है ये, और मिला है ममता कालिया को, किस लिए, हिंदी के लिए, और इनकी जो कृति है उसका नाम है दुखम सुखम। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.